आज हम बात करने वाले हैं कि सर्दियों के मौसम में एक किडनी पेशेंट के डाइट प्लान कैसा होना चाहिए। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सर्दियों का मौसम शुरू होते ही कई लोग अपने खान पान में बदलाव करने लगते हैं। कुछ लोग खाने में हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन ज़्यादा करते हैं तो कई लोग तरह तरह के पराठे और घी बटर में बनने वाले हलवे को ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। ये सभी फूड्स खाने में तो लाजवाब होते ही हैं, साथ ही इन्हें सर्दियों में खाना सेहत के हिसाब से भी अच्छा माना जाता है। लेकिन क्या ये सभी फूड्स किडनी मरीजों को भी फायदा पहुंचा सकते हैं? तो उसका जवाब है नहीं, क्योंकि किडनी मरीजों को अपने खान पान का काफी ध्यान देना होता है। वो ऐसी किसी भी चीज को नहीं खा सकते जिसमें अधिक मात्रा में पोटेशियम, फैट, सोडियम और शुगर की मात्रा मौजूद हो। जहां तक बात है हरी पत्तेदार सब्जियों की, तो किडनी मरीज हरी पत्तेदार सब्जियों को नहीं खा सकते, क्योंकि हरी पत्तेदार सब्जियों में पोटेशियम की मात्रा अधिक होती है, जिसका सेवन किडनी की बीमारी के नुकसान पहुंचा सकता है। इसके अलावा घी बटर में बनने वाले हलवे और तरह तरह के पराठों को खाना भी किडनी मरीजों के लिए हानिकारक बताया जाता है, क्योंकि इन्हें खाने से किडनी की बीमारी को बढ़ने का खतरा बना रहता है। इसलिए अगर आप एक किडनी के मरीज हैं तो इन सभी फूड्स को ना खाएं। लेकिन ऐसे में अब सवाल ये आता है कि आखिर ठंड के दिनों में किडनी मरीजों को क्या खाना चाहिए, तो चलिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो अगर आप एक किडनी के मरीज हैं तो ठंड के मौसम में मिलने वाली सब्जियां जैसे कि गाजर, फूल गोभी, पत्ता गोभी, बीन्स, हरी शिमला मिर्च और मूली जैसी सब्जियों को आप खा सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो इन सब्जियों को आप सूप के फॉर्म में भी सेवन कर सकते हैं। इन सब्जियों में पोटेशियम का लेवल कम होता है, जो आपको किडनी की बीमारी में फायदा पहुंचाने का काम करता है। आप चाहें तो कुछ फलों को भी ठंड के दौरान ले सकते हैं, जैसे कि सेब, क्रैनबेरी, रास्पबेरी, ब्लूबेरी और नाशपाती। ये कुछ ऐसे फल हैं जिन्हें आप किडनी की बीमारी में खा सकते हैं। तो ये थे कुछ ऐसे फूड्स जिन्हें किडनी मरीज ठंड के दौरान ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, आपको इनमें से किसी भी फूड्स को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी है। तो आज के लिए बस इतना ही। आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ दोबारा मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।